मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. आपको बता दें, देर रात से ही मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन में ncp के कार्यकर्ता यहां पर इकट्ठा हुए हैं। दरअसल jitendra awhad जो kalwa mumbra की विधायक है, इन पर RidaRashid ने तीन सौ चौवन का मामला दर्ज कराया था। उसके बाद से ही तमाम कार्यकर्ता यहां पर जो है पहुंचे थे। लेकिन अब जो बात सामने आ रही है कि एक RidaRashid पर ही एट्रोसिटी का जो है मामला यहाँ पर दर्ज कराया गया है। ये F I R copy जो प्रवीण पवार दिखा रहे हैं, इनके तरफ से ये F I R दर्ज कराया गया है। प्रवीण भाई, आपसे जानना चाहेंगे कि दरअसल ये एट्रोसिटी का जो F I R दर्ज कराया गया है, ये कब का मामला है और आज दर्ज कराया गया है, क्या इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे?
छठ पूजा का कार्यक्रम था। हमारे मुस्लिम भाई, हिंदू भाई, दलित भाई सब मिलके हर साल छठ पूजा का कार्यक्रम बड़े हर्ष उल्लास के साथ मनाते हैं। तो मेरे भाई शिवा भाई, इकबाल भाई, हम लोग सब मिलकर, बंटी भाई, हम लोग सब मिलकर छठ पूजा के प्रोग्राम के लिए क्या तैयारी है क्या नहीं वो देखने के लिए तालाब के पास गए थे। तब सीनियर साहब और डी सी पी साहब भी मौजूद थे और हमारे भाई इस्माइलुद्दीन भाई भी वहाँ पे मौजूद थे। तो RidaRashid ने जिस तरीके से आने के बाद तुरंत कि इन लोग को पहले मंदिर से बाहर निकालो, यहाँ से बाहर निकालो, हमारे आंग पे आने की कोशिश की, वो सब आपने तो देखा है और आपने उसका न्यूज़ भी चलाया। तो उसी वक्त हम लोग F I R करने वाले थे एट्रोसिटी तहत, और हमारे नेता डॉक्टर jitendra awhad साहब ने हमें कहा कि कल छठ पूजा का प्रोग्राम है, कोई दो धर्म में कोई जाति भेद का इशू ना हो जाए और मुम्ब्रा का माहौल खराब ना हो जाए, इसके लिए हमने आव्हाड साहब की बात सुनकर थोड़ी सी पीछे पैर ले लिए, क्योंकि हमको भी मुम्ब्रा का माहौल खराब नहीं करना है। उसके बाद कल जब सीएम साहब ओपनिंग के लिए आए थे ब्रिज के, तब मैं, मेरा भाई शिवा, हम लोग सब वहाँ पे गए तो RidaRashid, सिकंदर, छोटी आपा और दो चार तीन लेडीज थे, वो सीधा हमारे आंग पे आए और बोलते हैं कि इन चोर चमार लोगों को यहाँ पे क्यों बुलाया, ये प्रोग्राम हमारा है। वो कहकर वो हमेशा हमें सामाजिक क्षेत्र में जहाँ चार लोग जमा होते हैं, चार लोग देखकर जानबूझ के, उनको पता है कि हम पिछले जाति के हैं, बौद्ध समाज के हैं, दलित समाज के हैं, जानबूझकर वो हमें जातिवाचक नीचा दिखाने का प्रयास हमेशा करती है। तो कल हम लोग फिर यहाँ पे आए एफ I R दर्ज करने के लिए। कडलक साहब हमारी एफ I R ले नहीं रहे थे, वो किसी दबाव में थे, तो हम लोग ने यहाँ पे आंदोलन किया। उसके बाद तीन बजे डी सी पी साहब आए, डी सी पी साहब भी एफ I R लेने के लिए तैयार नहीं थे, कोई बड़े नेता के प्रेशर में वो दिखाई दे रहे थे, तो हमने आंदोलन जारी रखा। तो आज दोपहर दो से तीन बजे के बीच में हमको एफ I R copy मिली है। तो मैं जब जब bjp की गवर्नमेंट आती है तो दलितों पे ऐसे अन्याय अत्याचार शुरू हो जाते हैं, और मैं bjp को आपके तहत कहना चाहता हूँ कि ये दलित समाज ऐसे अन्याय से डरेगा नहीं, ऐसे अन्याय के विरुद्ध दलित समाज आवाज उठाएगा और एफ I R दाखिल करके रहेगा।
क्या क्या धाराएं लगी इसमें पता?
इसमें लगा है तीन सौ एक आर, तीन सौ एक वाई, तीन सौ एक जेड ए सी और एस एस भी लगा है और एक, एक ए यू भी कुछ लगा है।
प्रवीण भाई, रूता मैडम ने भी इंटरव्यू के दौरान एक नगर सेवक का नाम लिया है, आप खुलासा करेंगे कौन नगर सेवक है, क्या है?
awhad मैडम ने, रीता मैडम ने जो नाम लिया है, राजन कीने जी का नाम लिया था उन्होंने, और मेरा तो एक ही कहना है कि आप लोग जो भी षड्यंत्र के पीछे है, मेरा तो यही कहना है कि आप लोग कहीं तो awhad साहब के सामने
सोशल सोशल मीडिया में आपने भी एक पोस्ट डाला है।
हाँ डाला है ना, डाला है मैंने वो भी पोस्ट। और मैंने मेरा यही कहना है कि आप लोग कहीं तो awhad साहब के सामने इलेक्शन लड़ने के लिए डरते हो, इसके लिए रिदा रशीद जैसी औरतों को आगे भेजते हो। मेरा तो एक ही कहना है कि आप डरते हो
तो आपको क्या लग रहा है कौन पीछे?
जी, अभी मैडम ने तो नाम लिया खुलेआम राजन किने है, और भी कोई लोग हो सकते हैं उसके पीछे पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, खोटा है झूठा एफ I R किसने दर्ज किया, क्या किया, हमारे एट्रोसिटी के लिए किसके किसके फोन आ रहे थे, इतने दबाव में पुलिस थी, पुलिस उनका काम करना छोड़ के किसी और का काम कर रही थी। तो मेरा तो एक ही कहना है कि जो भी लोग ऐसे औरतों को भेज आगे भेजकर राजनीति करते हैं, उन्होंने वार्ड में साड़ी पहन के ही घूमना चाहिए।
आप क्या कहेंगे संगीता मैडम इस पूरे मामले को लेकर? आप भी रात से यहीं पर हैं।
मैं तो यही कहूंगी कि हमारे नेता डॉक्टर jitendra awhad साहब के लिए हम हर वक्त मौजूद रहते हैं। कल रात में हमें जैसे पता चला, दो सवा दो बजे फोन आ गया, हम तुरंत यहाँ दौड़े। तो this is not molestation. खैर फिर भी court is going to decide कि मोलेस्टेशन क्या होता है, वो वीडियो क्या है, वीडियो की हकीकत क्या है और फिर एफ I R की हकीकत क्या है। लेकिन एफ I R अपनी पुलिस ने तो इतना फास्ट दर्ज किया है, क्योंकि नॉर्मल आम आदमी आता है तो उसको एक एफ I R करने के लिए एक हफ्ता रुकना पड़ता है, उसको किसी नेता की सहारा लेना पड़ता है, मदद लेनी पड़ती है, तब होता है जब जिसके ऊपर जुल्म हुआ है। और यहाँ तो पुलिस अपनी इतनी फुर्सत में बैठी थी कल कि जैसे रात में आ गई, दस मिनट में पंद्रह मिनट में एफ I R भी हो गया इमीडिएटली। तो ये झूठा एफ I R है awhad साहब के खिलाफ। आज हम पंद्रह साल से awhad साहब के साथ में, आज इतनी नगर सेविका है हमारी, है हमारी हिंदू बहनें जितनी नगर सेविका है, हमारी मुस्लिम बहनें हैं, आज तक किसी ने कभी ऐसा महसूस नहीं किया है कि हम साहब के सामने साथ में है तो इनसिक्योर्ड है। नेवर, साहब ने कभी ऐसे इंटेंशन से किसी को टच नहीं किया है। और ये अगर उनको मोलेस्टेशन था तो सबसे पहले तो उन्होंने उसी वक्त रोकना चाहिए था कि साहब आप क्या कर रहे हैं। अगर अच्छी महिला है वो उधर ही बोल देगी मेरे से मैं जानती हूँ, अगर मुझे जरा भी कुछ लगा तो मैं वो आदमी को वहीं टोक देती हूँ, भाई आप थोड़ा पीछे खड़े रहो। ये होना चाहिए हर महिला में, और होता है जो पॉलिटिक्स में है वो बोल देती है। लेकिन इनको तो तब पता चला चार घंटे के बाद कि मेरा मोलेस्टेशन हुआ है। मतलब चार घंटा उनको पता ही नहीं था कि उनका मोलेस्टेशन हुआ है। After four hours when they discuss where she went, आपको पता है कहाँ पर गई, किसको मिली, क्या हुआ, और उसके बाद में आपके जरिए हमको भी पता चला है। और उसके बाद में उन्होंने यहाँ पर आके एफ I R दर्ज किया है। और ये सरासर झूठा एफ I R है और हमें न्याय देवता पे पूरा विश्वास है कि awhad साहब से ये एफ I R वगैरह सब हट जाएगा, कोर्ट हमें न्याय दे देगा।
आप क्या
छठ पूजा के दिन आपने एक वीडियो दिखाया था छठ पूजा का, उस उसके अंदर awhad साहब और ये रिदा मैडम एक ही स्टेज पे थे। awhad साहब को रिदा मैडम ने भाई बोला था और awhad साहब ने रिदा मैडम को भाई बोला था, जब एक भाई बहन बोला था, तो एक भाई बहन की बातें जब चल रही थी तो ये यहाँ से छेड़छाड़ कहाँ से आएगी? इसको एक एक मुहावरा है, लेकिन जाने दो, कोई बात नहीं, वो मुहावरा नहीं बोलूंगा। लेकिन छठ पूजा के दिन भी जब हम लोग सालाबाद प्रमाण, मतलब हम हर साल की तरह सारे लोग, सारे समाज के लोग मंदिर के अंदर मीटिंग के लिए थे कि इस छठ पूजा को सब मिलके कैसे करें, उतने में रिदा मैडम आ गई, बोले सब निकलो यहाँ से, सब निकलो, निचली जाति के ये वो जो कुछ उन्होंने एक्स वाई जेड जो उन्होंने बोला होगा, उन्होंने बोल दिया कि बोले निकलो यहाँ से, तो ये सब गलत है। और एक रिदा मैडम, ठीक है, रिदा मैडम जो है मुम्ब्रा के अंदर है, लेकिन इसके पीछे ना अदृश्य चाबी देने वाले थे, अदृश्य चाबी मिल रही है ना, चाबी पे चलने वाला खिलौना है, और ये चल तो रहा है लेकिन मुम्ब्रा के अंदर माहौल खराब करने के लिए खिलौना चढ़ा गया।
आप क्या कहेंगे जिस तरह से ये पूरा कल से मामला चल रहा है, तमाम लोग विरोध प्रदर्शन किए, अब जाकर एट्रोसिटी का मामला दर्ज हुआ।
एट्रोसिटी का मामला तो दर्ज हो गया, ये पहले ही होने वाला था जब ये छठ पूजा से शुरू हुआ था मामला। मगर awhad साहब की उनके ऊपर मेहरबानी थी कि वो किसी को तकलीफ देते नहीं। आप देखो, जब जब हमारी सत्ता रहती है ऐसे कुछ कांड आपको दिखते नहीं है, ना हम अपोजिटों के ऊपर जुल्म करते हैं, ना खोटे एफ I R करते हैं, कुछ नहीं, शांति से हमारी सरकार चलती है। जब ये लोग हुकूमत में आते हैं, सरकार में आते हैं, तो इस तरीके के ओछे काम शुरू कर देते हैं, औरतों के जरिए कंप्लेंट करना, ये करना। और जिन लोगों के भी नाम आ रहे हैं, इनको इनके ऊपर कई बार इनके ऊपर awhad साहब ने मेहरबानी की है, कई बार इनके ऊपर रहम किया है, मगर ये उस चीज के लायक नहीं है। और मैं आपके न्यूज के माध्यम से इनको बोलूंगा कि इनको करारा जवाब मिलेगा। सरकार और कुर्सी किसी की रहती नहीं है, आज उनकी है, कल फिर हमारी सरकार है, तब इनको बताएंगे कि क्या होता है खोटा एफ I R और झूठा एफ I R.
तो आपने सुना कि जिस तरह से तमाम ncp के कार्यकर्ता इस जगह पर, ये मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन में देखेंगे आप, यहाँ पर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन जैसे ही RidaRashid पर एट्रोसिटी का मामला प्रवीण पवार ने दर्ज कराया, उसके बाद से तमाम कार्यकर्ता यहाँ से अब चले गए हैं। लेकिन जिस तरह से ये पूरा मामला कल से मुम्ब्रा बाईपास फ्लाईओवर ब्रिज के उद्घाटन के बाद से ही ये पूरा मामला शुरू हुआ था। RidaRashid ने jitendra awhad पर तीन सौ चौवन का मामला दर्ज कराई। उसके बाद आज दोपहर के वक्त काफी हंगामे के बाद जो है अब प्रवीण पवार ने RidaRashid पर एट्रोसिटी का मामला दर्ज करा दिया है। कैमरामैन नीलेश कनौजिया के साथ Islamuddin Khan, prahar times, Mumbra.